नमस्कार, darsh news देख रहे हैं आप, मैं प्रीति दयाल आपके साथ। देखिए, जिस दिन का बड़े ही बेसब्री से इंतजार किया जा रहा था, आखिरकार वह दिन आ ही गया। जी हाँ, 12 फरवरी यही वह दिन था जिसका तमाम लोगों को इंतजार था और वह दिन आखिरकार आ ही गया। इस बीच आपको बता दें कि बिहार की सियासत में आज सुबह से ही तमाम तरह की गहमा-गहमी देखने के लिए मिल रही है। इस बीच Floor Test होना है, जिसको लेकर के सभी पार्टियों के विधायक Vidhansabha पहुंच चुके हैं। बात करें प्रदेश के मुखिया nitish कुमार की, तो वो बड़े ही मुस्कुराते हुए Vidhansabha के अंदर प्रवेश किए हैं। वहीं इन सारे मुद्दों पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ मौजूद है हमारे सहयोगी रितेश। तो रितेश, क्या कुछ लग, लग रहा है आपको कि क्या होगा आज Vidhansabha में, क्योंकि जिस तरह से मुख्यमंत्री nitish कुमार ने सभी लोगों का अभिनंदन किया, जिस तरह का स्माइल उनके चेहरे पे देखा जा रहा था, क्या लगता है कि कहीं ना कहीं वो बहुमत हासिल कर लेंगे?
देखिए प्रीति, nitish कुमार की जो है आज अग्नि परीक्षा है इसे कहा जा सकता है। ऐसी अग्नि परीक्षा जो है वो इतने सालों से, 24 साल बाद उनके सामने ये आ रहा है, क्योंकि उनका पलटने का जो ये दौर रहा है, हमेशा से उनका जो ये व्यक्तित्व रहा है, हमेशा उनको पलटू राम के नाम से जो है घोषित कर दिया गया है आरजेडी के तरफ से। तो इस बार जो है अग्नि परीक्षा है और 28 जनवरी को जिस तरीके से उन्होंने इस्तीफा दिया और नई सरकार बनाई है, अब मात्र 14 दिनों के अंदर जो है nitish कुमार को अग्नि परीक्षा देने की नौबत आ गई है और Floor Test जो है आज होने वाला है।
परीक्षा देनी पड़ी है।
लेकिन उससे पहले की कुछ तस्वीरें जो सामने आई हमारे सामने, जब nitish कुमार Vidhansabha पहुंचे थे तो वहां पोर्टिको में जो है वहां खड़े होकर के मीडिया के सामने अभिवादन कर रहे थे और Victory का साइन दिखाते हुए अंदर प्रवेश किए हैं।
जी, Victory का साइन
तो कहीं ना कहीं ऐसी खबरें भी आई हैं सूत्रों के हवाले से कि nitish कुमार से जो जदयू के विधायक जो नाराज चल रहे थे उनको nitish कुमार ने मना लिया है। कल रात से ही वो लगे हुए थे, सुबह भी बैठकों का दौर जारी था और आपने देखा कि किस तरीके से हमारे सहयोगी लोग जो फील्ड में मौजूद हैं वो लगातार विजुअल्स वगैरह हमारे सामने भेजते रहे हैं और उसमें दिखाई दे रहा था साफ कि सबको नज़र बंद कर दिया गया था होटलों में, बीजेपी विधायक भी अंदर थे, कहीं ना कहीं डर सता रहा था।
मना लिया है। जी। जी।
तो इसका खेल जो है ये बहुत बड़ा होने की संभावना है। अभी भी कुछ स्पष्ट नहीं है, लेकिन जिस तरीके से nitish कुमार के चेहरे पे ये खुशी जाहिर हो रही है, इससे साफ तौर पर लग रहा है कि nitish कुमार सरकार बनाने वाले हैं। और आरजेडी की बात कर ले, महागठबंधन की बात कर ले, तो उधर के जितने भी विधायक हैं सभी लोग कह रहे हैं कि हम एकजुट हैं, कभी भी टूट नहीं हो सकता।
जी।
और पिछले रात का वाकया आप देख लीजिए कि कितना गहमा गहमी हुआ था।
जी। हम्म।
2 से 3 बार जो है तेजस्वी के आवास पर पुलिस फोर्स पहुंची, वहां पे जबरदस्ती जो है गेट खुलवाया गया और चेतन आनंद के जो छोटे भाई हैं उन्होंने शिकायत दर्ज की थी कि वाकई लापता हो गए हैं उनके भाई, ऐसा उन्होंने रिपोर्ट दर्ज कराया, जिसके बाद जो है चेतन आनंद वहां मिले और वहां वो बोलते हुए नजर आए कि हम जो है अपनी मर्जी से जो है ये विधायकों के साथ यहाँ तेजस्वी आवास पे मौजूद हैं।
पुलिस पहुंची। जी। जी, उनकी गुमशुदगी की शिकायत उन्होंने दर्ज।
लेकिन इसके बाद ही कुछ और वाकया दिखा कि दिखा कि पुलिस के साथ जो है चेतन आनंद अपने घर को रवाना हो गए। तो अभी जो Vidhansabha का जो तस्वीर जो सामने आ रहा है उसमें ऐसा दिख रहा है कि जदयू के जो विधायक नाराज चल रहे थे उसमें मात्र जो है दो विधायक अभी उपस्थित नहीं हो पाए Vidhansabha में, एक संजीव कुमार है, डॉक्टर संजीव कुमार, एक जो है बीमा भारती है।
लेकिन रितेश, अगर आरजेडी की भी बात करें तो आरजेडी से भी जो नीलम देवी हैं विधायक और जो चेतन आनंद है वो भी Vidhansabha नहीं पहुंचे हैं।
चेतन आनंद का वाक्य आप इस चीज से समझ लें कि वो लालू यादव से जो है उनके पिता आनंद मोहन काफी दिनों से नाराज चल रहे थे। एक वाक्य सामने आया था बिहार की मीडिया में कि आनंद मोहन जब लालू यादव से मिलने के लिए गए तो उनको उन्होंने आधे घंटे तक बाहर इंतजार कराया और उसके बाद कह दिया कि लालू यादव आपसे मिलना नहीं चाहते हैं। इसका जो है उनमें बहुत ज़्यादा रोष था। आनंद मोहन जो है मीडिया के सामने बहुत उखड़ करके बोल रहे थे और ये तब जागा जब मनोज झा सदन में आकर के और एक कविता पढ़ते हैं ठाकुर का कुआं और इस तरह की बातें, तो उनको लगा कि ठाकुर पे ये सीधा सीधा आरोप लगाया जा रहा है कि सामंतवादी होते हैं, इस तरह के होते हैं। और ठीक उसके बाद जो है आनंद मोहन के बेटे चेतन आनंद जो है वो आरजेडी पे पूरा प्रहार करने लगे, बहुत मनोज झा को पूरा लपेटने लगे। और मनोज झा जिस तरीके से सुनील सिंह है वहाँ, डॉक्टर सुनील सिंह बिस्कोमान के चेयरमैन हैं, एमएलसी हैं, वो करीब है, उस तरीके से आरजेडी में जो है मनोज झा को आप कह सकते हैं उनके हनुमान वो कहे जा सकते हैं, संकट मोचन कह सकते हैं।
लेकिन रितेश, जब जब ये वाकया हुआ था तब तो अंशुमन आनंद का भी बयान सामने आया था जिसमें उन्होंने साफ तौर पे कहा था कि वो उनके जो भाई है वो आरजेडी के साथ हमेशा ही रहेंगे, भले ही हो सकता है कि आनंद मोहन का किसी तरह से लगाव रहा हो मुख्यमंत्री Nitish कुमार के साथ।
देखिए, सत्ता का सत्ता का लोभ है। देखिए, आनंद मोहन को जेल से निकालने में Nitish कुमार ने भूमिका निभाई है, तो जाहिर सी बात है उस समय भी जब लालू यादव से ऐसी तकरार बढ़ी थी आनंद मोहन की तो वो Nitish कुमार से मिलने के लिए उनके आवास पर भी गए थे। तो इस वाक्य से ऐसा उम्मीद लगाया जा रहा था कि वो पाला बदल लेंगे, लेकिन ये भी बताया कि विधायक जो है उनके बेटे जो हैं वो आरजेडी से हैं, तो दोनों तरफ का खेल खेलते हैं, क्योंकि आप एक तरफा कहीं नहीं जा सकते और किसी से राजनीति में बैर नहीं पाल सकते हैं, क्योंकि संभावनाएं जब भी आएंगी पलटने की तो कोई भी पलट सकता है। केवल Nitish कुमार ही नहीं पलटते हैं, आरजेडी भी Nitish कुमार को अपने साथ बुलाने के लिए तैयार रहती है, बीजेपी भी। तो साफ यहाँ देख सकते हैं कि पलटी मारने में सभी लोग आगे हैं, केवल Nitish कुमार का यहाँ नाम सामने आता है जो कि मीडिया में उछाला गया है आरजेडी के तरफ से। अब यहाँ पे सवाल ये है कि देखिए आरजेडी के भी दो विधायक नहीं आए हैं, यहाँ ये भी है। अब आरजेडी भी खुश है, बहुत ज़्यादा खुश नजर आ रही है। भाई वीरेंद्र हो गए हैं, शक्ति सिंह यादव हो गए, जितने भी प्रवक्ता हैं, मृत्युंजय तिवारी हो गए, सब सभी लोग बोल रहे हैं कि Nitish कुमार की आज जो है सरकार गिरेगी और सभी लोग Victory साइन दिखाते हुए गए।
आरजेडी के विधायक की तरफ से Victory का साइन दिखाया जा रहा है। हम्म।
हालांकि तेजस्वी यादव के चेहरे पे कोई खुशी आज नहीं देखी।
जी जी।
Vidhansabha में जब वो घुस रहे थे, अंदर जा रहे थे, तो उनके चेहरे पे कोई ऐसी खुशी नहीं थी। हाँ, उन्होंने हाथ जोड़ करके अभिवादन जरूर किया है मीडिया के सामने, ताकि एक तस्वीर सामने जाए मीडिया के सामने कि हाँ, हम भी मजबूती के साथ खड़े हैं।
जरूर जी। जी।
तो जितने भी विधायक हैं महागठबंधन में, सब लोग बता रहे हैं कि एकजुट हैं और सभी लोग गए हैं।
जी।
अब देखना है, सबसे बड़ा सवाल है कि स्पीकर जो है अवध बिहारी चौधरी, उनके खिलाफ जो है अविश्वास प्रस्ताव जिस तरीके से एनडीए सरकार ने लाया है, तो उस पर सबसे पहले वोटिंग होनी है।
जी।
वहाँ पे वहाँ पे क्या निर्णय निकलता है उसके बाद ही कुछ भी रुख यहाँ पे साफ होता दिखाई देगा।
जी जी। तो दर्शकों, मैं आपको बता दूं कि एक के बाद एक बिहार की सियासत की जो गतिविधियां हैं वो बदल रही है, एक के बाद एक जो सीन है वो पलट रहे हैं। इस बीच आपको बता दूं कि Vidhansabha की जो कार्यवाही है उस पर हर किसी की निगाहें टिकी हुई है। फिलहाल जेडीयू के दो विधायक, आरजेडी के दो विधायक और बीजेपी से भी एक विधायक अब तक Vidhansabha में नहीं पहुंचे हैं। हालांकि इस मुद्दे को लेकर के जो गहमा-गहमी है वो लगातार देखने के लिए मिल रही है। हालांकि क्या कुछ सामने हो आता है, क्या मुख्यमंत्री Nitish Kumar Vidhansabha में अपना बहुमत हासिल कर लेते हैं, इन सारे खबरों से हम आपको अपडेट करते रहेंगे। तब तक के लिए आप देखते रहिए darsh news।